हाई अब्रीवन मैं सुहानी और वेलकम बैक टू मैं चानल सो गाइज आप देख रहे हो कि मेरा बैग्राउंड जो है चेंज हो चुका है क्योंकि मैं अपने नए घर में शिफ्ट हो रही हूं मतलब मैं अपने घर में आ चुकी हो और आज मैं आप रोशाय शेयर करूंगी मे से 15 दिन लगते हैं तो हम दीरे दीरे अपने सामान को लेकर आ रहे हैं अभी हमने सिर्फ किछुन के कुछ समान लेकर आए हैं जो हमें ज़रुत होता है खाने बनाने में पकाने में और हम अपना बैड लेकर आया है जो हम आपे खा सके और रह सके और घर पूरा खाली है तो तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ मेरा अपना खुद का नया घर जो हमने रिसंटली अभी बनवाया है और हम यहाँ पर आ चुके हैं तो चलिए देखे तो यह है में डोर जब आप में डोर से एंटर करते हो तो आपको यहाँ पर मिलता है हॉल रूम रूम बिल्कुल भी साफ नहीं है गंदे है सब कुछ ही गंदा है हमें साफ सफाई करने का बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला है तो यह है मेरा किच्छन enter करने के साथ साथ यहाँ पर आपको मिलता है kitchen kitchen जो है मैं है open ही रखा है मुझे हमेसा से warning था कि मेरा kitchen मेरे hall room के साथ attached हो तो यह है main door और main door से right side में जो है वो kitchen है और यहाँ पर आप देख रहे हो कि कैसा आलत है सब कुछ जो है बस हम यहाँ पर खाना बना रहे है और खा रहे है जैसे तैसे तो हम लॉक्डाउन के वज़े से बिल्कुल भी कुछ कर नहीं पा रहे है तो जितना हमने किया है बस लॉक्डाउन पियर्ड में जो हमें कलर वलर मिला है हम कलर ही करवाए है और टाइल्स का काम हुआ है और बाकी कुछ हुआ नहीं है तो यह जो है यह नीचे का फ्लोर है तो यह डाइनिंग एरिया है और उसके साथ ही हम यहाँ पे इस जगा पे सोफा रखने वाले हैं जो कि अभी आया नहीं है पता नहीं कब सब कुस एरेंज होगा तो आप प्लेस थोड़ा जो गंदिगी है उसको अप इग्नोर करन कईन कि ओशियू है और घर पर ध्यान देना तो हाल रूम से जो तफास ही एक पास में है तो यह जो है यह चोटा सा चोटा माझल अपने closet room में ले जाने वाले हैं तो यह एक bedroom है तो इधर से निकल के हम अपने सीडिये के उपर जाएंगे तो मैस जो है प्लेस आप उसको थोड़ा एग्नोर कर लेना wiring भी मतलब इतना खास कोछ अभी हुआ नहीं है तो इधर से हम उपर के तरफ जाएंगे तो उपर के तरफ है हमारा bathroom जो की left side में है तो यहाँ पर एक मैने विंडो बनवाया है ताकि sunlight का कोई भी problem ना हो तो यह है हमारा bathroom तो यहाँ पर हमने कोई color यूज नहीं किया है बस simple सा bathroom है और उसके बगल में ही जो है closet room है जो की विल्कुर भी तैयार नहीं आप लोगो दिखाने के लिए लेकिन हमने room बनवा रखा है ताकि हम lockdown खुलने के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से इस room को बनवा सके तो यह है closet closet room closet room से सीधे ही right side में मतलब उसके opposite side ही है मेरा bedroom तो आप देख सकते हो closet room से सीधे ही यहाँ पर मेरा bedroom है और यहाँ पर simple आपको एक bed मिलेगा अवी फिलहाल कुछ भी नहीं है घर में स्रिप bed है और kitchen के समान है तो हमें बस color करवा सके और कुछ नहीं हो पाया हम कुछ बनवा सके अपने घर को furnish करने के लिए तो इस सब नहीं हो पाया सिर्फ simple सब bed है और यह जो wall paper है मैंने खुद किया था तो यह bedroom है बहुत ही बड़ा काफी काफी बड़ा एक master bedroom है और bedroom से जो है यहाँ पर balcony है तो थोड़ा सा दर्वाजे का जोगंदी किया उसको ignore करना हमने अभी साफ सफाय अच्छे से किया नहीं है जब हम अच्छे से सिर्फ छो जाएंगे उसके बाद एक एक करके सब कुछ आप सफाय करेंगे तो यहाँ से निकल के हमें छोटा सा एक balcony मिलता है balcony भी बिल्कुल भी तयार नहीं है कुछ भी अच्छे से तयार नहीं है क्योंकि lockdown है सब कुछ बंद है और हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो जैसे ही lockdown खुलेगा मैं आप जरूर शेयर करूंगी मेरा fully furnished house store तो यह है मेरा 2BHK का house apartment जो भी है आप house बोलो, apartment बोलो, flat बोलो 2BHK का है, एक closet room, दो bedroom, hall room, kitchen, toilet, bathroom तो यह है मेरा पूरा view मेरे balcony से तो यह था मेरा house store अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करे, share करे और चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को भी subscribe कर ले